बिहार में गर्मी का सितम जारी है वहीं राज्य के तापमान में हर दिन बड़कोत्री भी जारी है पटना सहित बिहार के कई जिलो में लू की शुरुआत हो चुकी है तपती धूप में घर से बाहर निकलना भी अब मुश्किल हो गया है वहीं दक्षिन बिहार के कई जिलों में उष्ण लहर के साथ लू की स्थिती देखी जा रही है बिहार के मौसम में अगले तीन दिनों के अंदर बड़ा बदलाव होने का पुर्वानुमान है कई जिलों में बारिश होने की भी संभावना है पचुआ हवाएं अपनी रफ्तार थोड़ी कम करेंगी इसका असर मौसम पर पड़ेगा हलांकि तापमान में कोई बड़ी राहत नहीं होगी अपरेल के शुरुआत से ही बिहार का तापमान 40 डिगरी सेल्सियस के पार पहुँच गया है साफ आसमान में तेज पचुआ हवा चल रहे है इससे सुबह भी दोफर वाला हिसास हो रहा है वहें गुरुवार को यानि की चार अपरेल को बकसर में तापमान 42 डिगरी के पार पहुँच गया पटना मौसम विभाग के अनुसार साथ अपरेल तक राज्य में उत्तर पचुआ हवा का प्रवाह जारी रहेगा और तापमान में व्रुधी होने की भी संभावना जताई गई है आज यानि के शुक्रवार को राज्य की कुछ जिलो को छोड़ कर ज्यादातर शहरों का तापमान 40 डिगरी से उपर रहने का पुरवानुमान है वहीं दूसरी और आज दक्षिन सहीत उत्तर बिहार के कई जिलो में भी तापमान में काफी बढ़ोतरी की संभावना है दक्षिन बिहार के ज्यादतर जिलो का तापमान 40 डिगरी से उपर या उसके आसपास रहने वाला है साथ और आठ अप्रेल को दक्षिन बिहार के कुछ जिलो में हलकी बुंदा बांदी और बादल चाय रहने क्या सारे हाला कि इससे तापमान में खासा अंतर नहीं होगा सुक्रवार के आनि कि आज और कल शनिवार को हीट वेब से रहत की उमीद नहीं है बिहार के नौज जिलो में 40 डिग्री से उपर तापमान रह रहा है इन नौज जिलो में उषने लहर के साथ लूक इस्थीती बनी रही सबसे अधिक तापमान बक्सर में 42.2 डिग्री सेल्सियस रहा दूसरे नंबर पर शेखपुरा रहा जहां का तापमान 42.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया और अंगाबाद में 41.5 बाग्ता में 40 खगडिया में 40.8 गोपाल गंज में 40.6 भोजपुर में 40.4 सिवान में 40.4 और नवादा में 40.3 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा एक गड़ फिर से बताते चलें कि बिहार में गर्मी का सितम लगातार जारी है राज्य के तापमान में हर दिन बड़कुत्री हो रही है पटना सहित बिहार के कई जिलो में लू की शुरुवात भी हो चुकी है तपती धूप में घर से बाहर भीयब निकलना मुश्किल हो ग कई जिलो में बारिश होनी की भी संभावना है पच्छुआ हवाई अपनी रफ्तार थोड़ी कम करेंगी इसका असर मौसम पर पड़ेगा हलाकि तापमान में कोई बड़ी राहत नहीं होगी अप्रेल की शुरुवात से ही बिहार का तापमान 40 डिगरी सेलसेस के पार पहु पच्छ गया पटना मौसम विभाग के नुसार 7 अपरेल तक राज्य में उत्तर पच्छुआ हवा का प्रवाह लगातार जारी रहेगा और तापमान में भी व्रुधी होने की संभावना है